सो आज का लेक्चर स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछना चाहता हूँ, और अगर इस क्वेश्चन का आपने ठीक जवाब दिया बच्चों तो ये चैप्टर आज ही खत्म हो जाएगा, और अगर आपने ठीक जवाब नहीं दिया तो मैं आपको सो कॉल्ड थोड़ा सा परेशान करता रहूँगा। इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड में हमारे थोड़े से न्यूमेरिकल्स बचे हैं बस, बाकी हमारा चैप्टर खत्म हो चुका है। चलिए, ready to answer the question? चलिए, at the time of having dinner with the family, how many chapatis can we eat? इसका जवाब अगर आपने सही दे दिया तो आपका चैप्टर आज के आज ही बच्चों खत्म हो जाएगा। कितनी चपातीज हम खा सकते हैं ये आपको जवाब देना है।
Sir, the number of chapati Papa
वेरी गुड, एक जवाब आया, number of chapatis papa has to eat. जितना पापा बोलेंगे हम उतना खा लेंगे। चलिए, ये जवाब तो गलत हो गया। और कोई जवाब? चलिए, कुछ कह रहे हैं,
According to our willingness.
चलिए कुछ कह रहे हैं अकॉर्डिंग टू विलिंगनेस। कुशल जी कह रहे हैं जितनी पर पर्सन की रिक्वायरमेंट होगी। चलिए अच्छा, और ये तो अब एकदम ज्ञान देने लग गए मेरे को।
Sir, जब तक एम यू जीरो नहीं मिला।
चलिए, कुछ कह रहे हैं जितनी भूख लगेगी। वेरी गुड वेरी गुड। अच्छा, और कोई जवाब? पावकी जी कोई जवाब? गीतिका जी कोई जवाब? तुषार जी कोई जवाब? How many chapatis can we eat?
जितनी बनी होगी।
क्या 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 तुषार क्या बोला, मैंने सुना नहीं, फिर से एक बार।
जितनी बनी होगी।
जितनी बार ये मम्मी ने 25 चपातीस बनाएँगे हम 25 खा जाएँगे, ऐसे थोड़ा होगा भाई। मम्मी ने 25 बनाई हम 25 खा जाएँगे, ऐसा नहीं होगा। और कोई जवाब? और कोई जवाब? चलिए, ग्रीन हरी, चलिए मैं जवाब देता हूँ। We shall eat X number of chapatis. अब सर ये क्या होता है? एक्स नंबर ऑफ चपातीज का मतलब क्या होता है? तो यहाँ पे एक्स का मतलब क्या हुआ चिल्ड्रन? ना ना ना, कोई अजम्पशन नहीं। Where X means the number of chapatis in which we are fully satisfied. हम इतनी चपाती खाएँगे जिसमें हम पूरी तरह से सेटिस्फाई हो जाएँ। खोपड़े में बात गई चलन। So we shall be eating the chapatis continuously till our satisfaction is maximum and thereafter we shall have no further intention to consume. तो ध्यान से मेरी बात सुनिएगा, क्वेश्चन फिर से पढ़ रहा हूँ। कितनी चपातीज हम डिनर टाइम पे खाएँगे? बच्चों ने आंसर दिया था जितनी रिक्वायरमेंट होगी, कुछ बच्चे कह रहे थे जितनी बनी होगी, कुछ बच्चे कह रहे थे जितनी भूख होगी, कुछ बच्चे कह रहे थे जितना मन होगा। बट आप बच्चों इकोनॉमिक्स की क्लास में हैं तो आपने एक श्लोक मेरे मुँह से हमेशा सुना होगा, मथुरा में रहना है तो राधे राधे करना है। तो इकोनॉमिक्स पढ़नी है तो थोड़ा सा इकोनॉमिक्स के हिसाब से आंसर देना है। So we shall be eating how many chapatis? The answer is X. X number of chapatis का मतलब means the number of chapatis in which we are children fully satisfied. तब तक चपातीज खाते रहेंगे, खाते रहेंगे, खाते रहेंगे जब तक हमारा सेटिस्फैक्शन लेवल क्या नहीं हो जाता बच्चों, मैक्सिमम जीरो। जीरो पे क्यों होगा भाई, जीरो सेटिस्फैक्शन तो खाएँगे ना, मैक्सिमम नहीं हो जाता। और उसके बाद हम चपाती खाने के लिए कुछ भी सो कॉल्ड एफर्ट नहीं करेंगे because we are fully satisfied. खोपड़े में बात गई। तो कितनी चपाती हम खाएँगे, फिर से जवाब दीजिए, जब तक हमारा सेटिस्फैक्शन लेवल फुल नहीं हो जाता। इतनी बात सबको समझ में आ गई? इतनी बात सबको समझ में आ गई? गीतिका जी, पावकी जी, तुषार जी, उज्जवल जी, समझ?
Yes sir.
चलिए अब मैक्सिमम सेटिस्फैक्शन का रिप्रेजेंटेशन इकोनॉमिक्स की भाषा में क्या होगा चिल्ड्रन?
Yes.
तो जिस चीज को अंग्रेजी में बोलते हैं मैक्सिमम सेटिस्फैक्शन चिल्ड्रन, उस चीज को इकोनॉमिक्स में क्या बोला जाता है? उस चीज को इकोनॉमिक्स में बोला जाता है मार्जिनल यूटिलिटी इज मैक्सिमाइज्ड। क्या बोला बच्चों हमने? Marginal utility is maximised.
Total
ना ना ना, मार्जिनल यूटिलिटी इज मैक्सिमाइज्ड। मैं कोई स्टूडेंट नहीं हूँ क्लास 11 का जो इकोनॉमिक्स पढ़ा रहा हूँ। Got it clear? Marginal utility जब आपकी मैक्सिमाइज होगी तब आप किसी भी चीज के कंजम्पशन को छोड़ देते हैं। तो आपने आज एक नई शर्ट खरीदी, नया ट्राउजर खरीदा, जब तक वो आपको अच्छा लगता रहेगा आप उसको पहनते रहेंगे, पहनते रहेंगे, पहनते रहेंगे। अचानक से एक दिन धोबी ने थोड़ा सा उसको जला दिया, अब आपकी लाइकिंग थोड़ी सी गड़बड़ हो गई कि सब थोड़ा सा कटा फटा लग रहा है, उस दिन से आप उसको पहनना कम कर देंगे या हो सकता है कुछ लोग बंद कर दें। पापा बॉट अ न्यू कार, चार पाँच साल बाद उन्होंने मम्मी से बोला अब ये कार चलाने में मजा नहीं आ रहा है। तो मम्मी ने कहा कोई पिज्जा थोड़ा है जो मजा आएगा। अरे कहने का मतलब कार पे रिपेयर मेंटेनेंस ज्यादा हो रहा है, बट उस तरह से उसकी एफिशिएंसी डिटीरियोरेट हो रही है।
जब कार खरीदी थी साल में फ्यूल के साथ पांच हजार रुपए बस खर्च होता था सर्विसिंग में, अब फ्यूल भी ज्यादा लगने लग गया, वेयर एंड टेयर हो रहा है, फ्रिक्शन की वजह से माइलेज भी कम हो गया है कार का, उसका रिपेयर मेंटेनेंस भी ज्यादा हो गया है। तो पापा को हर साल कार में पचास साठ हजार रुपए एक्स्ट्रा खर्च करना पड़ रहा है, जो पहले पांच हजार खर्च करना पड़ता था। व्हाट पापा विल डू? पापा कहेंगे दस लाख की गाड़ी ली थी, चलो इसको पांच छह लाख में बेच देते हैं और बारह लाख की एक नई खरीद लेते हैं। तो उससे होगा क्या कि सेटिस्फैक्शन लेवल बढ़ जाएगा। तो जो भी कर्म कांड हम करते हैं जीवन में, क्रियाक्रम करते हैं चिल्ड्रन, वो सिर्फ एक ही तरफ हमेशा इंक्लाइंड होता है। And what is that? Marginal utility is maximised. तो सेलर भी एक प्रोडक्ट तभी तक बेचता है जब तक उसका प्रॉफिट हाई होता है। बायर भी किसी चीज को बस तभी तक खरीदता है जब तक उससे मिलने वाला सेटिस्फैक्शन मैक्सिमम होता है। इतनी बातें समझ में आ गई बच्चों? पक्का? तो इसी को हम बोलते हैं what is known as children consumer behaviour. Got it clear? और Consumer Behavior की स्टडी करने के लिए ढेर सारे इकोनॉमिस्ट ने चिल्ड्रन दुनिया में अलग-अलग थियोरीज लिखी हैं और इन सारी थियोरीज का अल्टीमेटली आउटकम दो पार्ट्स में डिवाइड कर दिया गया। Some theories are there which are based on the concept of cardinality and some theories are there children जिसका एम्फेसिस किस पे बेस्ड है? ऑर्डिनैलिटी पे। ऑर्डिनैलिटी और कार्डिनैलिटी का मतलब क्या होता है? जो कार्डिनैलिटी पे बेस्ड है इसको बोलते हैं cardinal analysis. Sir what is cardinal analysis? Sir वो जाना पड़ेगा कार्डियक सर्जन के पास। अरे नहीं भाई, ऐसा कुछ नहीं होता। और जो ऑर्डिनैलिटी पे बेस्ड है चिल्ड्रन, हम उसके लिए शब्द यूज करते हैं what? Ordinal analysis. Sir cardinal और ऑर्डिनल में फर्क क्या होता है? This is measured on the basis of numbers, whereas ordinal जो होता है बच्चों, that is measured not on the basis of numbers, rather it is on the basis of ranks. I repeat children, on the basis of ranks. मेरी बातें सुनाई पड़ रही हैं लोगों को?
Yes.
पक्का? Clearly understood? Cardinal utility का जो कॉन्सेप्ट इकोनॉमिक्स में बना है चिल्ड्रन, ये कॉन्सेप्ट बेसिकली हमारे अल्फ्रेड चाचू ने बनाया था। आपने शायद अल्फ्रेड मार्शल साहब का नाम सुना होगा। इन्होंने अपना कॉन्सेप्ट जो बनाया उसके लिए इन्होंने प्राइस को कंसिडर किया। किसको कंसिडर किया चिल्ड्रन?
as well as quantity. इनके कुछ डिसाइपल्स थे जिन्होंने सोचा कि भाई प्राइस को तो आपने कंसिडर कर लिया, बट क्या ये जरूरी है बच्चों कि कोई भी कंज्यूमर अपने जीवन में एट अ टाइम एक ही कमोडिटी का कंजम्पशन करेगा? He won't be having multiple commodity to be consume. Multiple commodity consume करते हैं आप जीवन में, कपड़ा भी खरीदेंगे, चप्पल भी खरीदेंगे, खाना भी लेंगे। तो सो कॉल्ड जब यहाँ पे क्वांटिटी की बात आई तो सबसे पहले सिंगल कमोडिटी की बात की गई। किसकी बात की गई बच्चों? सिंगल कमोडिटी की। और सबसे घटिया लेवल का जो एनालिसिस था, देयर अल्फ्रेड मार्शल साहब ने सिर्फ और सिर्फ क्वांटिटी ऑफ अ कमोडिटी को लिया, प्राइस से कोई मतलब नहीं रखा। फिर इन्होंने चीजों को एनालाइज किया बेटर टू से इनके डिसाइपल्स ने कि भाई दुनिया में कोई भी इंसान अगर कोई चीज खरीदता है तो वो सिर्फ और सिर्फ कभी भी अपनी सो कॉल्ड रीजन से नहीं बिकती। मेनी अ टाइम्स हम किसी भी कमोडिटी को जब खरीद रहे हैं बच्चों तो उसके लिए हमारा प्राइस बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है कि भाई अगर पचास हजार रुपए में हमको आईफोन मिलेगा तो हम उसको खरीदेंगे, बट अगर डेढ़ लाख में मिलेगा तो शायद हम उसको ना खरीदें। तो अल्फ्रेड मार्शल साहब ने सबसे पहले एक एनालिसिस किया लोगों के ऊपर और ये देखा as we consume more and more units of a commodity the satisfaction goes on diminishing. उसके बाद उनके डिसाइपल्स के मन में थॉट आया होगा, उनके मन में थॉट आया होगा कि भाई एक चीज को हम इग्नोर कर रहे हैं, and what is that children? Price. तो उन्होंने एक और थ्योरी बनाई जिसमें उन्होंने क्वांटिटी के साथ साथ कमोडिटी का प्राइस भी लिया। There after उनके दिमाग में एक और बात आ गई कि भाई रियल वर्ल्ड में कोई भी कंज्यूमर सिर्फ और सिर्फ एक कमोडिटी तो कंज्यूम करेगा नहीं, वो कंज्यूम करेगा so called more than one, double या मल्टीपल कमोडिटीज। और कंज्यूमर जब भी किसी चीज को कंज्यूम करेगा उसके लिए income is also an important parameter to understand. तो तीन तरह की थियोरीज बेसिकली अल्फ्रेड मार्शल साहब ने कार्डिनल यूटिलिटी एनालिसिस या cardinal analysis of consumer behaviour के ऊपर लिखी। इतनी बातें सबको समझ में आ गई पक्का? यहां तक कोई कंफ्यूजन, कोई प्रॉब्लम किसी को? गीतिका जी, उज्जवल जी,
No sir.
No sir.
अब जब इन भाई साहब ने थ्योरी लिखी और शायद ये मरने की कगार पे होंगे या जिंदा भी थे, व्हाटसोएवर इट इज, कुछ लोगों ने मार्शल साहब के डिमांड फंक्शन को लिया। और डिमांड फंक्शन क्या होता है बच्चों? dx equals to function px pr y, और उसके आगे क्या था? टेस्ट एंड प्रेफरेंस। तो जे R Hicks and R G D Allen. ये सर वो एलन कोचिंग वाले हैं? अरे नहीं भाई, एलन कोचिंग में A L L E N तो किसी का नाम ही नहीं है, तो सर वो एलन क्यों लिखते हैं? L N Maheshwari, L for London, N for New York. Maheshwari उनके पिताजी का नाम था, जो इस समय चार भाई उसको चला रहे हैं, उनके नीचे पाँच उनके बच्चे। तो एल एन महेश्वरी जी के नाम पे एलन रख दिया, थोड़ा हाई फाई लगता है। जैसे सत्यम कंप्यूटर्स कंपनी थी, फ्रॉड निकल गई, उसका उल्टा था मैटास, M A Y T A S, थोड़ा हाई फाई लगता है।
सर उनका कोई लेना देना भी नहीं है इकोनॉमिक्स।
उनका कोई लेना देना भी नहीं, अब लेना देना हो गया है। तो जे आर हिक्स और आर जी डी एलन साहब ने सोचा कि कंज्यूमर हमेशा प्राइस के बेसिस पे चीजों को खरीदे ये जरूरी नहीं है। Sometimes it is the phenomena of taste and preference also. Consumer many a time children अपने टेस्ट एंड प्रेफरेंस के अकॉर्डिंगली भी चीजों को जज करता है। तो इन्होंने बच्चों एक थ्योरी बनाई जिसका नाम रखा गया इनडिफरेंस एनालिसिस। तो इनडिफरेंस एनालिसिस जो है वो टेस्ट एंड प्रेफरेंस पे बेस्ड है चिल्ड्रन। वेयर एज अल्फ्रेड मार्शल साहब की जो तीन थ्योरीज हैं, एक का नाम होगा law of diminishing marginal utility, जहाँ पे हमको सिर्फ क्वांटिटी से मतलब है। दूसरे को हम बोलेंगे single commodity model with price, इसको बोलते हैं utility analysis. I repeat, utility analysis. Thereafter हम law of equi marginal utility पढ़ेंगे, जहाँ पे दो कमोडिटीज पे कंज्यूमर अपनी इनकम को एलोकेट करेगा और इस तरह से एलोकेट करेगा कि उससे मिलने वाला सेटिस्फैक्शन ज्यादा से ज्यादा हो। तो इन ऑल कितनी थ्योरीज आपको पढ़ाई जाएँगी? कितनी थ्योरीज पढ़ाई जाएँगी? चार। अब जब ये इनडिफरेंस थ्योरी जे आर हिक्स साहब और आर जी डी एलन साहब ने बनाई, तो इन्होंने सोचा कि हमने अपनी थ्योरी में टेस्ट एंड प्रेफरेंस के हिसाब से कमोडिटीज को भी ले लिया, कंजम्पशन पैटर्न को भी ले लिया, बट हम अपनी थ्योरी में इन दो पैरामीटर्स को तो लेना भूल ही गए। तो हो सकता है इस ग्राउंड पे हमारे मरने के बाद हमारी थ्योरीज को क्रिटिसाइज किया जाए और हमारी थ्योरीज को डंप यार्ड में डाल दिया जाए और हमारे को कभी भी कोई भी रेपुटेशन आने वाले समय में लोगों से मिले ही ना। तो इन लोगों ने सोचा थोड़ा सा एड ऑन करते हैं, टॉप अप करते हैं, ऐड करते हैं प्राइस, आई रिपीट क्या ऐड करते हैं, एंड इनकम। तो प्राइस और इनकम को ऐड करने के साथ इन्होंने जो थ्योरी बनाई चिल्ड्रन उसे नाम दे दिया गया what is called as Budget line. I repeat children, क्या नाम दे दिया गया? बजट लाइन। और उसके बाद इन्होंने एक और धमाकेदार थ्योरी बनाई, आईसी प्लस बजट लाइन, जिससे पता लगेगा कि भाई कंज्यूमर का बिहेवियर क्या है टुवर्ड्स अ कमोडिटी। और इस थ्योरी को मैं अपनी भाषा में बोलता हूं आईसी प्लस बजट लाइन को चाहत और हैसियत का मिलन। फिर से बोलिए,
चाहत और है।
सिंपल एज दैट। चाहत थी सो कॉल्ड ताजमहल खरीदने की, बट हैसियत थी ही नहीं। हैसियत थी झोपड़ी खरीदने की, बट चाहत नहीं थी। तो सर क्या किया जाए? टू बी एच के फ्लैट खरीद लेते हैं, चाहत भी पूरी हो जाएगी, ताजमहल की तरह सजा देंगे या बाहर नाम लिख देंगे ताजमहल, और हैसियत भी बस उतनी ही थी। तो ये है बच्चों टोटल हमारे अगले कंटेंट की पढ़ाई का सो कॉल्ड पूरा का पूरा सा, सार। समझ में आ गया? चलिए झटपट इसको अपडेट करें बच्चों। लेट्स कंटिन्यू. तो ये ढेर सारे लोग बड़े खुश नजर आ रहे हैं, इसका मतलब इनका बिहेवियर पॉजिटिव है, इनकी यूटिलिटी मैक्सिमाइज्ड है। सो कंज्यूमर कौन होता है सबको पता है, one who buys goods and services and wants to satisfy himself और हरसेल्फ। और इसका मेन ऑब्जेक्टिव या मेन एम क्या होता है कि इसका सेटिस्फैक्शन ज्यादा से ज्यादा हो। इज दैट क्लियर? और वो अपनी इनकम इस तरह से खर्च करेगा कि इसको कम सेटिस्फैक्शन वाली चीजों को नहीं लेना है और ज्यादा सेटिस्फैक्शन वाली चीजों को लेना है। Suppose you have two economics books, दोनों का प्राइस मार्केट में 300 एंड 400 है। ये वाली जो बुक है ये लगभग 800 पेजेस की है, इसमें न्यूमेरिकल्स थोड़े से कम है, और ये वाली 850 पेजेस की है, इसमें इकोनॉमिक्स से न्यूमेरिकल्स और लास्ट ईयर के कुछ 10 साल के पेपर्स भी हैं। है तो ये महंगी और ये वाली सस्ती, स्टिल पढ़ने वाला बच्चा कौन सी किताब खरीदेगा? 400 वाली। इज दैट क्लियर? और जिसको चिटपिट बनानी है उसके लिए 300 वाली। तो इट डिपेंड्स कि आपका सेटिस्फैक्शन लेवल कहां पे फुलफिल हो जाता है। समझे इस बात को?
Yes, sir.
पक्का? चलिए, सो लेट्स कंटिन्यू फर्दर चलन। सो कंज्यूमर के सामने दो चार प्रॉब्लम्स भी हैं बच्चों। पहली प्रॉब्लम कि उस बेचारे की जो इनकम है वो एकदम लिमिटेड है, बट उससे वो चाहते हैं क्या रखता है बच्चों कि मेरा जो सेटिस्फैक्शन हो दैट शुड बी अनलिमिटेड। तो अनलिमिटेड सेटिस्फैक्शन लिमिटेड इनकम से अगर आपको करना है तो आपको झेलनी पड़ती है एक समस्या, और इस समस्या के समाधान को ही हम कंज्यूमर्स बिहेवियर में पढ़ते हैं बेसिकली। तो प्रॉब्लम समझ में आ गई कंज्यूमर की, कंज्यूमर कौन होता है ये भी क्लियर हो गया।
Yes.
चलिए, तो वैसे तो डिमांड में हमने काफी बातें भी की हुई हैं इसकी।
तो Consumer equilibrium is a position of a consumer. जैसे मैंने अभी आपको बताया कि कब तक आप चपाती खाते रहेंगे, जब तक आप इतनी चपाती ना खा लें कि आपका सेटिस्फैक्शन लेवल मैक्सिमाइज हो गया, you will continue eating and the time your satisfaction level is maximise, आप वहीं पे चपाती खाने को रोक देंगे अपने आप को। सो, कभी भी अगर आपने दाल चावल घर में खाए हो, पानी पिया हो, प्यास लगी है, कभी-कभी आप दो ग्लास पानी पी जाते हैं। सर्दी के सीजन में हो सकता है आपको जितनी प्यास लगी है आधे ग्लास में ही आपका सो कॉल्ड मन भर गया। So this is again known as consumers equilibrium children. समझे इस बात को पक्का? चलिए, so benefit should be equal to cost. तो if I say that you have a class at a particular time and उसी क्लास के टाइम पे आपके घर में मान लीजिए there is a family wedding. अब बच्चों आप क्लास पे ध्यान देंगे या फैमिली वेडिंग पे? क्लास पे, वेरी गुड। और जब फैमिली वेडिंग थी उसी दिन एग्जाम भी था, काफी क्लोज रिलेटिव थे, इन्होंने बोला कि भाई 11 बजे शादी है। कितने बजे? 11 बजे। और आपका जो एग्जाम का टाइम है that is from 10:30 to 1:30 children, what you will be doing? आप एग्जाम देने जाएँगे या फैमिली वेडिंग में जाएँगे?
एग्जाम दे दे।
जाएँगे। मान लीजिए कि एक दोस्त की बर्थडे पार्टी है और फैमिली वेडिंग भी है, समझ में आ गया, एक ही पर्टिकुलर सिटी में है। बर्थडे पार्टी का टाइम भी 8 पीएम है और फैमिली वेडिंग तो 6 ही बजे से स्टार्ट हो जाती है। क्या करेंगे बच्चों? सर वो वेडिंग में जाएँगे, वेडिंग में सब कुछ अरेंजमेंट हो जाएगा, बारात रात लग जाएगी, 8:30 बजे यहाँ से निकल लेंगे और दोस्त की बर्थडे पार्टी में जाएँगे और 10 बजे वहाँ से वापस फैमिली वेडिंग में चले जाएँगे। तो आपने अपने टाइम को एलोकेट किया कि फैमिली वेडिंग भी निपट जाए एज वेल एज दोस्त भी निपट जाए, दोस्त ना निपटे उसकी बर्थडे पार्टी निपट जाए। समझ में आई बात कि नहीं आई बात? तो अगर मेरे पास टाइम कम है और मेरे को कुछ स्टूडेंट्स को बैकअप क्लास देनी है, कोर्स छूटा हुआ है, तो भाई मैं मेन क्लास का टाइम थोड़ा सा कम कर दूँगा और उसी में बैकअप क्लास अरेंज कर दूँगा। फंडामेंटल लॉजिक इज क्लियर। तो इसी नेचर ऑफ एडजस्टमेंट को we call it as position of equilibrium और नो चेंज। तो आप एक ऐसे पॉइंट पे आके the body will come to rest at that point where there is no tendency to move any further. If moved, the level of satisfaction would decrease. तो आप घर से निकले और आपको मूवी देखने पीवीआर सिनेमाज जाना है, आप तब तक गाड़ी चलाते रहेंगे, पैदल चलते रहेंगे जब तक आप पीवीआर सिनेमाज पहुँच नहीं जाते, और जब पहुँच गए आप वहीं पे फिर रुक जाएँगे। इज दैट अंडरस्टूड? प्यास लगी है, पानी कब तक पीते रहेंगे? Until unless you get your thirst fully quenched. लग रहा है थोड़ी सी प्यास और है, फिर एक घूंट पानी पी लेंगे। Is that clear?
इंक्रीज नहीं सकते उस पॉइंट के ऊपर
उस पॉइंट के बाद अगर आपने और कंज्यूम किया और अगर आपका सेटिस्फैक्शन इंक्रीज हो गया, इसका मतलब पहले आप झूठ बोल रहे थे, पहले आपको सेटिस्फैक्शन हुआ ही नहीं था। तो कभी आप चार चपाती में खुश हो गए, मम्मी ने आज कोढ़े की सब्ज़ी बनाई थी, गोभी आलू बनाया था। एक दिन मम्मी ने, आज कौन सा डे है? संडे, चलिए चल जाएगा, बटर चिकन बनाया है, आज तो मैं ग्यारह चपाती खाऊँगा ही खाऊँगा। तो बटर चिकन बना तो आप ग्यारह चपाती लपेट गए, कोड़े की और गोभी आलू की सब्ज़ी बनती है तो आप सिर्फ़ चार या पाँच खाते हैं। मम्मी ने आपको दो पराठा और आलू की सब्ज़ी स्कूल में टिफ़िन में दे दी, एक पराठा खाया, एक छोड़ दिया। मम्मी ने पूछा व्हाट इज़ दिस आपने कहा व्हाट इज़ दिस दो दिया था, एक बचा तो उसका मतलब एक खा लिया। अरे मम्मी का पूछने का मतलब है कि खाया क्यों नहीं? मैंने इतना एफर्ट करके बनाया था, मॉर्निंग में उठे थे। आपने कहा मन नहीं किया, गर्मी बहुत थी और ये तेल वेल वाला आलू हमसे खाया नहीं जाता है। मम्मी ने कहा ठीक है। अगले दिन मम्मी ने आपको बर्गर दे दिए पाँच, और घर आके आप कह रहे बहुत भूख लगी है, बहुत भूख लगी है। मम्मी ने कहा क्यों? पाँच बर्गर दिए थे। हाँ तो कम पड़ गए थे ना, हम बारह खा लेते हैं एक बार में कम से कम। तो रोटी आपसे दो नहीं चबाई जाती और बर्गर बारह हचक गए आप। तो हर चीज़ का सेटिस्फैक्शन पॉइंट अलग अलग होता है। समझ में आई बात कि नहीं आई बात? तो many a time you must have studied literature subject. कोई स्टोरी आपने पढ़ी, हो सकता है आधे घंटे में आपको नींद आ गई, इतनी बढ़िया स्टोरी थी। मैथ्स पढ़ रहे हैं, हो सकता है पाँच घंटा आप न्यूमेरिकल लगाते रहिए। तो हर चीज़ का satisfaction level keeps on changing बच्चों। तो कोई भी ऐसी इवेंट, कोई भी ऐसी सिचुएशन, कोई भी ऐसा प्रोडक्ट, कोई भी ऐसी सर्विस जिसको अक्वायर हम करते जाते हैं, करते जाते हैं, करते जाते हैं और रुक ही नहीं रहे हैं, मतलब अभी मैक्सिमाइजेशन ऑफ़ सेटिस्फैक्शन नहीं हुआ। जहाँ पे आप रुके, your satisfaction tends to be maximum. एक दिन मेरी वाइफ ने कॉफ़ी बनाई घर में, वो मिक्सर में गुड़ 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 करके बीट करके, हॉट कॉफ़ी कोल्ड कॉफ़ी में कोलेस्ट्रॉल ज़्यादा होता है, तो मेरे को बहुत अच्छी लगी। फिर एक दिन मैंने बोला फिर कॉफ़ी बना दो, तो she said अच्छा ठीक है बना देते हैं। उसने मम्मी को बोल दिया और मम्मी ने ध्यान नहीं दिया और उन्होंने चाय की तरह कॉफ़ी बना दी। मैंने कहा मेरे से ये कॉफ़ी ना पी जाएगी। तो she said कि भाई वैसी ही तो है। मैंने नहीं वैसी कैसे है, इसमें वो एस्प्रेसो वाला फील ही नहीं आ रहा है। कह रहे पी लो जैसे भी। मैंने मैं ना पीने वाला, साफ़ बात। कह रही क्या करूं, मैंने फेंक दूँ। Is that clear? But घर वाले तो बहुत चतुर हैं, उसको फ्रिज में रख दिए। अगले दिन सवेरे एक गिलास दूध दिए, उसमें डाल दिए उसको। मैंने बहुत तेज है, तो वो अपना सेटिस्फैक्शन मैक्सिमाइज कर रहे थे और मैं अपना। समझ में आया कि नहीं आया? क्लियरली अंडरस्टूड? समझ में आ गई बात बच्चों? कोई क्वेरीज?
सर कभी कभी कहीं डिनर पर
गीतिका जी, पापकी जी, तुषे जी, Ujjwal ji, people on the hot seat. हाँ वंश जी बोलिए।
सर कभी कभी
No sir.
हाँ
कोई लोग फ़ूड सर्व करते हैं तो कहते हैं तो पेट भर गया और नहीं खा सकते लेकिन जब करते हैं तो एक और खा लेते हैं।
हाँ
तो सर
हाँ, मान लीजिए कि आपकी मम्मी कभी कभी बोलती होंगी मेरा तो बनाते बनाते ही मन भर गया, तो हो सकता है उनको वो डिश उतनी अच्छी ना लगे। अब कल रात में डिनर टाइम के आधे घंटे पहले my daughter said, पापा वो सोया चाप खाए हुए बड़े दिन हो गए। तो मैंने कहा अच्छा ठीक है, मैंने जोमेटो खोला और जो इलाहाबाद की बेस्ट शॉप थी वहाँ से ऑर्डर किया, बट एकदम दो कौड़ी की थी, एकदम दो कौड़ी की। एक तो प्राइस भी ज्यादा, क्यों क्वांटिटी कम कर देते हैं नालायक होम डिलीवरी में। तो मैंने कहा भाई मैं तो नहीं खाऊँगा एक पीस खाने के बाद। फिर मॉर्निंग में उसको रिसाइकिल किया गया, कैसे, थोड़ा सा उसमें सॉसेज और डाली गई, उसमें अनियन डाला गया, थोड़ा सा सो कॉल्ड घर के हिसाब से उसको सब्जी टाइप बना लिया गया। फिर हम दो पराठे के साथ अचक गए दो घंटे पहले, तभी आपको इतना अच्छा पढ़ा पा रहे हैं। तो सेटिस्फैक्शन लेवल बढ़ गया, बट कल उसी चीज का सेटिस्फैक्शन लेवल कम था। और अप्रैल में सेशन स्टार्ट होता है बच्चों का, बच्चे थोड़े ऐसे लुंज पुंज टाइप रहते हैं। जब एग्जाम आने वाला होता है, हनुमान जी की तरह पूंछ में आग लगती है और अपनी लंका जला देते हैं। एग्जाम टाइम पे चीजें ऑटोमेटिकली ज्यादा समझ में आने लग जाती हैं। Is that understood? Equilibrium समझ में आई बात कि नहीं आई बात? पक्का? चलिए, सो लेट्स कंटिन्यू फर्दर। तो कंज्यूमर का इक्विलिब्रियम क्या होता है भाई? ऐसी जगह अपने पैसे खर्च करें किसी कमोडिटी की परचेस पे या एक्विजिशन पे, जहाँ पे उससे मिलने वाला सेटिस्फैक्शन ज्यादा हो। जब तक सेटिस्फैक्शन नहीं मिल जाता you will continue to spend, और जब आपको सेटिस्फैक्शन मिल गया वहीं पे आप फुल स्टॉप लगा देंगे। तो मैं तब तक आपको बढ़ाता रहूँगा जब तक मेरे को लग रहा है कि भाई मेरी एनर्जी लेवल एग्जॉस्ट नहीं हो रही। Sir please mind your language, आप तो बॉर्नवीटा पता नहीं कौन सा पिए, पंद्रह घंटा पढ़ा देंगे एक साथ, हम एक डेढ़ घंटे से ऊपर नहीं झेल पाएँगे आपको। What it. तो बच्चों का चेहरा नजर आने लगता है कि अब बेचारे सो रहे हैं एकदम, तो अब बच्चों को अच्छा ठीक है आज के लिए इतना ही। बारात वगैरह में, शादी वगैरह में आपने लोगों को डांस करते देखा होगा, कुछ आधे घंटे में पस्त हो जाते हैं और कुछ लगता है बैंड वाले के यहाँ ट्रेनिंग लेके आए, चार घंटा नाचते ही रहते हैं। Is that clear? That is also what satisfaction. तो घर की शादी है, भैया की, दीदी की वगैरह वगैरह, तो आप ज्यादा नाचेंगे, ज्यादा इंजॉयमेंट होगा। दूर के पड़ोसी की शादी है, जहाँ लिफाफा भी पाँच सौ एक सौ ऊपर का महँगा लग रहा है देना, जाएँगे डिनर टाइम पर खाना खा के चले आएँगे। समझ में आया कि नहीं आया चिल्ड्रन? तो पैसा वसूल, ये शब्द आपने सुना होगा, पैसा वसूल आपने शब्द सुना होगा। तो this is the point of consumer equilibrium, जहाँ पे आपको फुल्लर सेटिस्फैक्शन लगता है। तो कुछ बच्चों ने क्लास ट्वेल्थ में पढ़ाई की, let us से कॉमर्स सब्जेक्ट की, कुछ ने ह्यूमैनिटीज की, और कुछ ने पीसीएम की, और कुछ ने पीसीबी की। ये जो पीसीबी वाला है ये अपने पापा से कह रहा है ना एमबीबीएस और एमएस वगैरह में टाइम बहुत लगता है, तो हम एक काम करते हैं, हम बीएससी कर लेते हैं फॉलोड बाय एमएससी कर लेंगे, फॉलोड बाय पीएचडी कर लेंगे। किसमें? क्लिनिकल रिसर्च में। साइकेट्रिस्ट का काम बढ़िया है, डिप्रेशन की बीमारी सबसे बड़ी बीमारी है आने वाले समय में, तो ये काम सही रहेगा, काटा पीटी भी नहीं करनी पड़ेगी, टाइम भी कम लगेगा और जॉब सेटिस्फैक्शन भी रहेगा। नहीं नहीं ऐसा नहीं है, तीन साल बीएससी इंटीग्रेटेड प्रोग्राम कर लिया अगर आपने तो पांच साल मैक्सिमम, आठ साल में आप पैसा कमाने लायक हो जाएंगे। डॉक्टर बने तो ग्यारह बारह साल स्पेशलाइजेशन, सुपर स्पेशलाइजेशन। पीसीएम वाला कह रहा है कि हम पहले कर लेते हैं सो कॉल्ड एक बीटेक प्रोग्राम चार साल का, कैट का एग्जाम दे देंगे, आईआईएम से एमबीए कर लेंगे और बढ़िया करोड़ों का जॉब लग जाएगा। ह्यूमैनिटीज वाला कह रहा है मैं ग्रेजुएशन के बाद पोस्ट ग्रेजुएशन के साथ साथ यूपीएससी का एक अटेम्प्ट दे दूंगा, एक उसके बाद दे दूंगा और 24 साल की उम्र में ठीक ठाक सिविल सर्विसेज क्वालिफाई कर लूंगा। नहीं भी हुआ कोचिंग खोल लूंगा दृष्टि आईएएस की तरह, दिव्य कीर्ति सर की जगह। इतना पढ़ा लिखा खराब थोड़ा जाएगा। कॉमर्स वाला कह रहा है मैं तो एक काम करूंगा, मैं सबसे पहले सीए के साथ अपना बीकॉम करूंगा। कुछ कह रहे नहीं हम एनआईएफटी ज्वाइन कर लेंगे, कुछ कह रहे नहीं हम फाइव ईयर बीए एलएलबी कर लेंगे, कुछ कह रहे हैं हम बहुत बड़े आदमी बन जाएंगे बीबीए, कुछ कह रहे हैं इंटीग्रेटेड फाइव ईयर का आईएम से कोर्स कर लेंगे। ये सब बातें बाकी लोग भी सुन रहे थे और सब कह रहे हैं हम भी अब यही करेंगे। इसी स्ट्रीम में चॉइसेस सबसे ज्यादा है। खैर सबका अपना अपना व्यू पॉइंट है चिल्ड्रन, होता सब अच्छा है, कुछ खराब नहीं होता। मेरे को वो लोग बेवकूफ लगते हैं, नहीं नहीं डॉक्टर ही बनो बस, तो भैया सब डॉक्टर बन जाएंगे तो पेशेंट कौन बनेगा, नहीं इंजीनियर ही बनो भाई। ऊपर वाले ने वैरायटी दी है ह्यूमन ब्रेन्स में, तो कोई सीए बनेगा, कोई डॉक्टर बनेगा, कोई कचौड़ी बेचेगा, कोई एमबीए करेगा। तो मैं तो अपने बच्चों से कहता हूँ भाई जो पसंद है वो कर लो, बस पढ़ाई मेहनत से करो। तो चाहे आप कॉमर्स पढ़ो, चाहे साइंस पढ़ो, कुछ भी पढ़ो, पढ़ो मेहनत से। एक बार मेहनत करना सीख गए तो इनमें से कुछ भी चिल्ड्रन डिफिकल्ट नहीं होता है। एनआईएफटी कर लिया तो भाई ग्लैमरस जीवन है, सीए कर लिया टैक्स बचाओगे क्लाइंट का, तब भी क्लाइंट कहेगा हाँ, मेरा दिमाग था। तो सीए करियर थोड़ा अनरिवॉर्डिंग टाइप का होता है, बट औकात बहुत होती है। डॉक्टर लोग सिर्फ अपनी अटकी के टाइम पे आपको पूछने आएंगे, सिविल सर्वेंट सिर्फ नेता से डरता है, बाकी किसी से नहीं डरता। तो भाई आपका टेस्ट एंड प्रेफरेंस क्या है? लोगों का दिमाग खराब है, आपको ठीक करने में इंटरेस्ट है तो भैया डॉक्टर डॉक्टर बन जाओ, क्लिनिकल रिसर्च का कोर्स कर लो। तो भाई आपके ऊपर ये बात है, समझ में आई कि नहीं आई बात? मेरे को लोगों से बातें करना, बकवास करना, भौंकना बहुत अच्छा लगता था, मैं टीचर बन गया। समझ में आ रही है बातें बच्चों? तो this is consumers equilibrium. तो नेवर से ये लोग बेकार हैं, ये उल्लू हैं, ये गधे हैं, ये पाजी हैं, नहीं भाई ऐसा नहीं है। हर इंसान अपने सेटिस्फैक्शन लेवल के हिसाब से काम करता है। किसी की बर्थडे पार्टी बरकोज में हो गई, किसी की पिज्जा हट में हो गई, किसी की सो कॉल्ड वहां बारबेक्यू नेशन में हो गई। लोगों ने मेरे से पूछा आप बर्थडे पार्टी कहां देंगे? गुरुद्वारे में लंगर रखवा दिया, आओ बढ़िया खाओ, इक्यावन सौ रुपए में अनलिमिटेड।
समझ में आ गया कि नहीं आ गया? तो कितने जो अनअफोर्ड कर पाते हैं वो भी खा लेंगे और आपका तो इनविटेशन विद फैमिली रहेगा ही रहेगा। तो कंज्यूमर इक्विलिब्रियम बड़ा आसान टॉपिक है चिल्ड्रन, सिर्फ इसको पढ़ाने के लिए खतरनाक टेक्स्ट किताबों में लिखा गया है, जिसको मैं आपके लिए बड़ा आसान करने वाला हूँ। चलिए, तो ये बातें सबको समझ में आ गई। People On seat, Geetika ji, Papki ji, Tusha ji, Ujjwal ji, कोई क्वेरी?
Yes. No sir.
No sir.
चलिए, समझ में आ गया।
No, sir.
तो अभी लास्ट ईयर मेरे एक रिश्तेदार थे, यूएस से आ रहे थे, तो उन्होंने कहा आपके लिए आईफोन लेते हैं। मैंने मेरे पास नहीं एक लाख रुपए बात करने के लिए। कह रहे नहीं छत्तीस हजार मिला। मैंने कहा लेते हो? तो थर्टी सिक्स थाउजेंड में इट इज अज्यूम कि मेरे को सेटिस्फैक्शन मिल रहा है, बट वन लाख में मेरे को सेटिस्फैक्शन नहीं मिल रहा है। One day my daughter said कि पापा मैंगो खाना है, तो मेरी वाइफ ने बोला मैंगो चाहिए, तो मैंने ले आओ मार्केट जाके। कह रहे अभी बहुत महँगा मिल रहा है। मैंने कहा अभी शोर मचाने लग जाए, खिलौना मांगेगी और पैसा लग जाएगा। तो दो सौ रुपए किलो का आम खरीदा गया, कितना? वन के जी, लगभग चार पीस चढ़े। परसों अभी घर में पांच किलो मैंगो आया, क्यों? क्योंकि मैंगो का प्राइस कितना हो गया? एट्टी रुपी। तो अब मैंगो का प्राइस जब सस्ता हो गया तो हमें लग रहा है कि अब तो ये अफोर्डेबल है। सब बकवास लग रहा है, हमें ये सेटिस्फैक्ट्री लग रहा है। क्या लग रहा है? सेटिस्फैक्ट्री।
सर कम अमाउंट में उतनी यूटिलिटी दे
आपको सो कॉल्ड सेम सेटिस्फैक्शन के लिए पैसे कम देने पड़ रहे हैं, तो you are happy in that. अगर बच्चों आपके 90% मार्क्स आए, आप कॉमर्स सब्जेक्ट लेके पढ़ रहे हैं, कोई बच्चा पीसीएम लेके पढ़ रहा है, उसके भी 90% मार्क्स आए, पेरेंट्स will feel good और बैड? गुड। अगर इस बच्चे के किसी एग्जाम में 58% मार्क्स आए और इस बच्चे के 24% मार्क्स आए, किसके पेरेंट्स बहुत दुखी होंगे? किसके पेरेंट्स बहुत दुखी होंगे?
सर कॉमर्स वाले।
कॉमर्स वाले के दुखी होंगे?
नहीं सर पीसीएम
किसी के भी पेरेंट्स दुखी नहीं होंगे। इसके 58% मार्क्स आए थे सीए आईपीसीसी में और इसके 24% मार्क्स आए थे आईटी जेई के पेपर में। 24% मार्क्स आने में भी 11,800 रैंक मिल गई इसको, आईआईटी से कॉल लेटर आ गया इसका। क्या 24% में पेरेंट दुखी होंगे? नो। तो मैंने एक नहीं एक लाख या हजारों एग्जाम्पल ऐसे देखे हैं कि बच्चे का 90% मार्क्स आ गया क्लास ट्वेल्थ में, व्हाट इट क्लियर, बट वो आईटी जेई क्वालिफाई नहीं कर पाया। 75% नंबर उसके आ गए क्लास ट्वेल्थ में और आईटी जेई में उसकी 5000 रैंक आ गई। इज दैट क्लियर? सर ऐसा क्यों होता है? क्योंकि जेई की या प्रोफेशनल एग्जामिनेशन की जो तैयारी है वो अंडरस्टैंडिंग बेस्ड है, एमसीक्यू है पूरा का पूरा पेपर। यहाँ पे तो एक चौथाई एमसीक्यू है, 20 नंबर का 80 में से 3/4 आपको लिखना है। तो लाख आपकी अंडरस्टैंडिंग हो, अगर आपकी राइटिंग स्किल नहीं है तो आते हुए भी आपको मार्क्स नहीं मिलेंगे, but you are not a donkey in that case. Is that clear? तो हमारा टेस्टिंग पैटर्न थोड़ा सा गड़बड़ है। तो 90% कहीं पे सेटिस्फैक्शन है, और कहीं पे 24 परसेंट सेटिस्फैक्शन है। तो सेटिस्फैक्शन की डेफिनेशन सिचुएशन के हिसाब से चेंज होती रहती है। तो जब गर्मी बहुत ज़्यादा है, हमारे रूम का एसी 20 पे चलता है 18 डिग्री पे चलता है। जब सर्दी का मौसम आ गया, हम उसको इकतीस बत्तीस पे चलाएँगे, रूम हीटर की तरह यूज़ कर लेंगे। तो satisfaction level keeps on changing.
sir लेकिन बोर्ड होना ही नहीं चाहिए उनको एक ही चीज को प्रिपेयर करें उनको जबरदस्ती बोर्ड से
हाँ ये जैसे कृषिव जी हैं, बोर्ड होना ही नहीं चाहिए। अब अगर बोर्ड नहीं होगा तो हर बच्चा तो आईटी में नहीं जाना चाहता ना। हर बच्चा क्यों इस लेवल तक की पढ़ाई करेगा भाई? ये तो वही बात हो गई कि बाज़ार में ज्वेलरी के नाम पे सिर्फ़ प्लेटिनम और गोल्ड बिके, बाकी सब बिके ही ना।
और उसका आईक्यू बढ़ता है भले ही आप ना दें उसको
आईक्यू बढ़ता है बट इंटरेस्ट भी तो एक बात होती है भाई। आपकी मम्मी कह रही है, बेटा दलिया खाने से बहुत फ़ायदा है। टेस्ट भी तो होना चाहिए। हमें नहीं अच्छा लगता टेस्ट तो मम्मी भी चतुर है। मम्मी ने दाल में ही दलिया पीस के डाल दिया अंदर और हमसे कह रही है, आज क्रंची दाल बनी है, क्रैकल दाल है आज। कैडबरी की चॉकलेट थी क्रैकल तो ये क्रैकल दाल है आज। तो भाई टेस्ट भी तो कोई चीज़ है। आप किसी को कंपेल थोड़ा कर सकते हैं। समझ में आई बात की नहीं आई? पक्का? हर इंसान अगर जेई के लिए प्रिपेयर करने लग जाएगा तो नीट के लिए कौन प्रिपेयर करेगा? और ये जेई और नीट वाले सब कुछ कर सीए के लिए कौन प्रिपेयर करेगा? सब सीए ही बन जाएँगे तो भैया ऑफ़िस क्लर्क कहाँ से मिलेगा? तो पाँचों उंगली एक बराबर नहीं होती है। भगवान ने हर इंसान को अलग थॉट प्रोसेस दिया हुआ है। समझ में क्या? हर इंसान कहेगा, नहीं, मैं गाड़ी चलाऊँगा। तो बैठे कौन? गाड़ी में चार स्टीयरिंग लगा दे, एक्सीडेंट हो जाएगा। गाड़ी आगे बढ़ेगी नहीं। कोई कह रहा है, मैं लेफ़्ट मोड़ रहा हूँ, कोई कह रहा है राइट, कोई कह रहा है फ्रंट, कोई कह रहा है बैक, गाड़ी वहीं खड़ी रहेगी। तो इसलिए जीवन की गाड़ी ही नहीं चल पाएगी। तो आप ये बातें बोलकर कि सबको जेई का ही प्रिपरेशन करा दें, सबको सीए की प्रिपरेशन करा दें, सबको एनआईएफटी की करा दें, सबको बीएलएलबी करा दें, तो फिर आप तो एक तरह की मशीन बनाना चाह रहे हैं लोगों को, ह्यूमन बींग थोड़ा बन पाएँगे। चले आगे बच्चों, चलिए। सो दो तरह की अप्रोचेज है, मैंने आपको बता दी। ये जो बुढ़े खूसट नज़र आ रहे हैं, ये हैं चाचू अल्फ्रेड मार्शल, ये जो स्मार्ट आदमी है एकदम, ये जे आर हिक्स. आपके घर में वो एक थर्मोमीटर होगा हिक्स का, इनका और उस थर्मोमीटर का दूर दूर तक कोई लेना देना नहीं है। समझ में आ गया? तो ये बातें मैंने आपको बता दी हैं। अब आप कहेंगे सर ये क्वेश्चन कहीं पूछे जाएँगे, शायद सीयूटी में फ़ोटो दिखा के आपसे पूछ लें। गॉट इट क्लियर? या अगर कहीं आपको प्रेजेंटेशन देनी है मान लीजिए, तो ऐसा ही हो। चला जाए आगे बच्चों। तो कुछ बच्चे पढ़ाई भी ऐसे ही करते हैं, ज़बरदस्ती घर वालों ने भेज दिया, जाओ पढ़ो जाके। कौन सी अप्रोच है? कार्डिनल। आप अपने मन से पढ़ाई कर रहे हैं जो आपको अच्छा लगे, ऑर्डिनल। तो जब मैं बैच स्टार्ट करता हूँ इलेवेंथ में, एक क्वेश्चन करता हूँ बच्चे से, कॉमर्स बाय चॉइस है या कॉमर्स बाय चांस है? तो बच्चा बोलता है सर कॉमर्स बाय चांस। बेटा ज़िंदगी में कुछ नहीं कर पाओगे। कुछ बच्चे बोलते हैं सर कॉमर्स बाय चॉइस, तुम ही तरक्की करोगे। तो जो भी पढ़िए एकदम चॉइस से पढ़िए। यही सिस्टम ऑफ़ अंडरस्टैंडिंग का डिफेक्ट है भारत देश में। बच्चा पढ़ना चाहता है लिटरेचर, पेरेंट कहता है नहीं तू दिमाग से तेज है, तेरा 96 परसेंट मार्क्स आया है, तू पीसीएम लेके पढ़ ले। बच्चा बनना चाहता है इंजीनियर, माता पिता सीए है, नहीं तू भी सीए बन जा।
समझ में आई बात कि नहीं आई बात? तो ऐसा नहीं होना चाहिए बेसिकली। और मैं तो एक ही चीज पे विश्वास रखता हूं भैया, कुछ भी पढ़ लो जीवन में, कुछ भी पढ़ लो, काम सब आता है। I repeat, काम सब आता है। ह्यूमैनिटीज का बच्चा यूपीएससी क्वालिफाई करता है, अच्छी रैंक आती है, आईआरएस बन जाता है, so called Indian Revenue Services, commissioner income tax, पांच साल बाद पोस्टिंग होती है। उसने जीवन में कॉमर्स का सी नहीं पढ़ा, बट जब छापा मारने जाता है तो वो देख लेता है कि पीएल अकाउंट में कितना फर्जी लिखा और कितना सही लिखा है। That is the training that you get. समझ में आ गया? तो हो सकता है आपके पापा ने बीएससी किया हो, बट वो आपके सो कॉल्ड परवरिश के लिए एक बिजनेस कर रहे हो। हो सकता है उन्होंने बीए किया हो, but he is a businessman today. हो सकता है उन्होंने बीटेक किया हो, बट आज वो एक एडवर्टाइजिंग एजेंसी चला रहे हैं। तो whatsoever you have studied is going to help you, चाहे किसी भी स्फीयर में आप पढ़ लीजिए। समझ में आई बात कि बिल्कुल भी नहीं आई बात बच्चों? चलते हैं आगे। सो कार्डिनल यूटिलिटी अप्रोच बोलती है as we consume more and more units of a commodity, content लिखने की जरूरत नहीं है, नोट में सब है आपके पास। स्टार्टिंग में सेटिस्फैक्शन लेवल बहुत बढ़िया होता है। ये बात मेरे दिमाग में आई थी जब मैं क्लास नाइन्थ में पढ़ता था। मैंने अपने पापा से एक क्वेश्चन किया डिनर टेबल पे, ट्यूसडे का दिन था, वही घास फूस खा रहे थे सब लोग, मतलब दाल चावल। तो I asked him, पापा why do we feel like this कि स्टार्टिंग में दाल चावल बहुत अच्छे लगते हैं, बट जैसे जैसे पेट भरने लग जाता है, हमारी जो चाहत होती है उसको खाने की वो कम हो जाती है। तो ही टोल्ड मी इसको law of diminishing marginal utility बोलते हैं। जब तुम इलेवेंथ में जाओगे टीचर तुमको इकोनॉमिक्स में पढ़ाएंगे। तो ऐसे हमने डीएमयू का एग्जाम्पल समझा। एक एग्जाम्पल और देता हूं, एक कटोरी में दाल रखिए और चावल एक पोर्शन, एक दो चम्मच दाल चावल में डालिए और खा लीजिए, फिर डालिए और खा लीजिए, एंड तक टेस्ट बहुत अच्छा लगेगा। बट अगर एक साथ डपोड़ लिए पूरी की पूरी दाल चावल में और खिचड़ी की तरह मिक्स कर दिए कीचड़ टाइप, वो शायद उतना अच्छा नहीं लगेगा। क्यों? क्योंकि दाल जनरली ठंडी हो जाती है उस केस में और टेस्ट गड़बड़ा जाता है। जो मैकडोनल्ड्स का बर्गर मैकडोनल्ड्स में बैठ के खाने में अच्छा लगेगा, वो घर लाकर दो घंटे बाद खाने में अच्छा नहीं लगेगा। फूड की शेल्फ लाइफ बेसिकली। नहीं समझे बात को? खाना बना तुरंत खा लीजिए, टेस्ट is different. जहां वो चार बार रीहीट हो गया, टेस्ट डिफर्स। हलवा मम्मी ने बनाया गाजर का, पहले दिन तुरंत बनने में वो जितना अच्छा लगेगा बच्चों, क्या आपको दो दिन बाद वो अच्छा लगेगा? नहीं लगेगा। Is that clear? और आपका मन भी भर चुका है बेसिकली। तो क्लास स्टार्ट होती है तो बड़ा अच्छा लगता है। वही चीजें अब देखिए रिपीट आ रही है, लग ठीक रहा होगा बट उतना अच्छा नहीं लग रहा होगा, इसीलिए चेहरे वेहरे बना दिए हैं ताकि रीगेन हो जाए सेटिस्फैक्शन आपका। तो पहले बर्गर में तो मुंह खुले ही जा रहा है, भूख ही नहीं मिट रही इस भुक्कड़ की। दूसरे में भी बहुत अच्छा लग रहा है, उछल रहा है। तीसरे में भी जीभ लिबलिबा रही है। चौथे में कह रहा है बस इतना ही, और अब खाने का मेरा मन नहीं है। हाय राम, बहुत खा लिए, पेट भर गया एकदम, अब अल्ट्रासाउंड कराओ तभी पता लगे कितना खाए हैं, अब तो बिल्कुल खाने का मन नहीं है। छठे में कुछ नहीं, अब हो ही नहीं सकता। तो घर में जब गेस्ट आते हैं, स्टार्टिंग गपड़ गपड़ खा रहे हैं, अरे वाह भाभी जी क्या खाना बनाया है, मम्मी की तारीफ की जा रही है। छह रोटी खा चुके हैं, मम्मी ने कहा एक रोटी भाभी जी और ले लिए, अरे नहीं बस पे, अरे आधी तो ले लीजिए, आधी ले ली उन्होंने, बस अब इसके बाद कुछ भी खाएँगे तो सब खाया हुआ बाहर आ जाएगा। तो वहाँ पे हमारा सेटिस्फैक्शन मैक्सिमाइज हो गया। समझे बच्चों इस बात को? क्लियरली अंडरस्टूड और not understood? Confirm?
Yes sir.
चलिए, so this is known as children law of diminishing marginal utility. Fundamental law है, मनी को छोड़ के ही हर जगह अप्लाई होता है। मनी स्टार्टिंग में जो आता है अच्छा लगता है, बाद में आता है और अच्छा लगता है, तो मनी छोड़ के ही हर जगह अप्लाई होता है। समझ में आ गया? तो स्टार्टिंग में जब आपने कॉमर्स सब्जेक्ट लिया, इकोनॉमिक्स सब्जेक्ट लिया, कुछ भी पढ़ना स्टार्ट किया, डे वन जब स्कूल गए, बड़ा अच्छा लग रहा है, बढ़िया बढ़िया झूले हैं, बढ़िया क्लासरूम्स हैं, अच्छे फ्रेंड्स मिल गए। अब क्या उतना ही इंटरेस्ट है स्कूल जाने में? नहीं। क्यों? क्योंकि आपका इंटरेस्ट डाइवर्सिफाई हो गया। भाई कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए पढ़ना है, और भी हमारे टारगेट्स हैं जिसको मीट करना है, तो आपको लगता है कि अब आज स्कूल में दो पीरियड लाइब्रेरी है, एक गेम्स है, एक एस यू पी डब्ल्यू है, तो इकोनॉमिक्स से टीचर बोल गए थे कि वाइफ की तबीयत खराब है, मैं तो आऊँगा नहीं, लैंग्वेज तो हम खुद ही पढ़ लेंगे, अब क्या लिटरेचर के लिए एक पीरियड के लिए स्कूल जाएँ। तो घर में फिजा बनानी चालू, अभी मेरे हाथ में दर्द है, मेरे पैर में दर्द है, नौटंकी चालू, और अब अगले दिन स्कूल नहीं जाएँगे। क्यों? क्योंकि स्कूल जाने में सेटिस्फैक्शन लेवल कम है और घर में रह के पढ़ने में सेटिस्फैक्शन लेवल ज्यादा है। सवेरे मम्मी ने उठाया, आप उठी नहीं रहे, उठी नहीं, मम्मी को उठो ना, लायको उठो, एमयू बढ़ाना है, उठो, एमयू बढ़ाना है। आपको याद आ गया, हाँ एमयू बढ़ाना है। समझ में आ गया? तो बच्चों इसको कॉपी में झटपट लिख लें। Law of diminishing marginal utility, when a consumer consumes more and more unit of a commodity, starting की यूनिट में सेटिस्फैक्शन ज्यादा है, as he consumes more and more, satisfaction goes on diminishing. चलिए तो बच्चों आपको नजर आ रहा होगा आपकी स्क्रीन पे सो कॉल्ड एक एनालिसिस, ध्यान से देखिए इस एनालिसिस को। सो कॉल्ड आपको नजर आएगा units of burger, satisfaction derived from each burger and total satisfaction derived. मैं जानबूझ के पहले एमयू लिखता हूं क्योंकि जब एक बच्चे के मार्क्स आपको पता होंगे दस, दूसरे के पता होंगे आठ, तभी दोनों के अट्ठारह आएँगे चिल्ड्रन। खोपड़े में बात गई या नहीं गई चिल्ड्रन? तीसरे के मार्क्स जब सिक्स पता लगेंगे तभी तीन के चौबीस आएँगे। ये आईएससी की बुक्स में बहुत बड़ा फ्लॉ है, they write total utility first and then marginal. एकदम बकवास है बच्चों, एकदम गलत चीज है। पहले हमेशा मार्जिनल ही होगा, बाद में टोटल। एक बर्गर खाने में सेटिस्फैक्शन कितना है?
दस यूटिल्स का, दस डेज का, दस मिनट का, दस आवर्स का। दो में, सॉरी, दूसरे में सिर्फ एट। दोनों बर्गर से सेटिस्फैक्शन कितना मिला? एटीन। तीसरे बर्गर से सेटिस्फैक्शन सिक्स, तीनों से कितना मिला? Twenty four. And so on children. जैसे जैसे आप ज्यादा बर्गर्स ठूसते जा रहे हैं, your satisfaction level goes on what children?
Diminishing.
Diminishing. And thereafter it turns to be zero, and उसके बाद you started vomiting. That is your satisfaction level is negative. तो कहने का मतलब as we consume more and more and more, individual burger का सेटिस्फैक्शन या commodity का कम हो रहा है, टोटल सेटिस्फैक्शन बढ़ रहा है। पहले टेन था बच्चों, फिर टेन से कितना बढ़ा? एट। एड ऑन कितना हुआ? एट। फिर कितना एड ऑन हुआ? सिक्स। फिर कितना एड ऑन हुआ?
Four.
फोर। फिर कितना एड ऑन हुआ? टू। तो this is increasing but at a diminishing rate.
But at a diminishing.
हौले हौले बढ़ रहा है। कैसे बढ़ रहा है? हौले हौले बढ़ रहा है। वो रब ने बना दी जोड़ी एक मूवी थी शाहरुख खान जी की, उसमें गाना था ना हौले हौले, पढ़ाया था मैंने उनको टॉपिक, समझ में आ गया? तो here we are ignoring the price children. Thereafter satisfaction level turns to be maximum, और इस पॉइंट पे चिल्ड्रन आपको शायद नजर आ रहा होगा your MU is what children? Zero. और इसके बाद आपका टीयू कम होने लगता है। तो स्टार्टिंग में आपका टीयू बढ़ता है बच्चों, जब जब आपका टीयू बढ़ रहा था your MU was going down. जब टीयू मैक्सिमम हुआ एमयू कितना हो गया बच्चों? जीरो। और जब टीयू गिरा एमयू is negative. सो इसी को बोला जाता है Diminishing Marginal Utility. समझ में आ गया? एक लॉजिक आप मेरे को और बताएंगे तो आपके लिए एक चीज और क्लियर हो जाएगी। What is ten plus nothing? Ten. Very good. What is children ten plus eight?
Eighteen.
Eighteen. What is children ten plus eight plus six?
Twenty-four.
Twenty four. What is ten plus eight plus six plus four?
Twenty-eight.
Twenty eight. What is children ten plus eight plus six plus four plus two?
Thirty.
Thirty. What is children ten plus eight plus six plus four plus two plus zero?
Thirty.
Thirty.
Very good. What is ten plus six plus eight plus four plus two plus zero minus two?
Twenty-eight.
And so, तो इससे आपको एक फॉर्मूला डिराइव हो गया बच्चों, that total utility
Twenty eight.
I repeat children, total utility is successive addition of what? Marginal utility. अगर मैं आपसे पूछूं what is the difference of 18 minus 10 children, what would be your answer? 8. What is the difference of 24 minus 18? 6.
Six.
24 and 28 का difference children 4. 28 and 30 का difference 2. 30 and 30 का difference 0. 30 and 28 का difference minus 2, 28 and so on.
cumulative
तो यहाँ पे सर कोई फॉर्मूला है? बिल्कुल है। एम यू कैसे निकालेंगे आप? T N
T U N minus T U N minus.
T U N minus one. Application सीख लीजिए, अच्छा होगा आपके लिए। एन ट्वेंटी एट को मान लीजिए बच्चों, किसको मान लीजिए? ट्वेंटी एट को। एन माइनस वन का मतलब होता है preceding number. N means a number, N minus one मतलब प्रीसीडिंग नंबर। तो एन अगर ट्वेंटी एट है और एन माइनस वन अगर ट्वेंटी फोर है तो बच्चों ये कितना आ जाएगा? कितना आएगा? फोर। एन आप मान लीजिए लास्ट वाला ट्वेंटी फोर और N minus one second last वाला twenty eight. What is twenty four minus twenty eight children? Minus four. तो कभी किसी दोस्त को डॉक्टर के पास लेके जाएँ और अगर उसको वॉमिटिंग आ रही है और डॉक्टर अगर इकोनॉमिक्स भी पढ़ चुका है अपने सो कॉल्ड सिलेबस में, कहिएगा डॉक्टर अंकल इनका एमयू नेगेटिव हो गया, दवाई दे दीजिए इनको, ज्यादा खा लिया था इन्होंने खाना, डॉक्टर समझ जाएगा वॉमिटिंग का प्रॉब्लम है। हाँ कृष्ण जी बताइए।
सर एक पॉल सैमुअल्सन की थ्योरी थी, उसमें था कि सर ये फॉर्मूले को वो और एक्यूरेट करने के लिए उन्होंने लिखा था कि unit upon unit one upon unit zero.
हाँ।
इससे क्या था कि अगर यूनिट सक्सेसिवली बढ़ भी नहीं रहा है, गैप के साथ बढ़ रहा है, तो भी वो और एक्यूरेट आएगी हम।
हाँ। नहीं, वो इससे आ जाएगा आपका आंसर, नॉट टू वरी। दूसरा फॉर्मूला है delta T U upon delta Q, delta T U upon delta Q. यहाँ पे बच्चों 18 और 24 में कितना चेंज है? 18 और 24 में कितना चेंज है? 6। इसके सामने 2 और 3 में कितना चेंज है? 1। तो 6 अपॉन 1 कितना होगा? 6 हो जाएगा कि नहीं? तो वो इससे आ जाएगा, no problem at all. Is that clear? चलिए झटपट इसको लिख लें बच्चों। तो एक एनालिसिस छोटा सा करते हैं सब बच्चे। Children, it is a free commodity, sorry it's giving you zero satisfaction. तो अगर आपको इस कमोडिटी के लिए पैसे पे करने हो जो आपको कोई सेटिस्फैक्शन दे ही नहीं रही है, क्या आप पेमेंट करेंगे? नो। तो this commodity would be bought only and only when it is certainly available for free. Else consumer का सेटिस्फैक्शन किस पॉइंट पे होगा चिल्ड्रन? फिफ्थ यूनिट पे। बट आपका जो सिलेबस है वो आपको बोलता है कि consumer is said to be in equilibrium on purchase of sixth unit of a commodity क्योंकि ये हम मान के चलते हैं, प्राइस तो हमने लिया ही नहीं, हम ये मान के चलते हैं कि इसको कंज्यूम करने में ना कोई फायदा है ना कोई नुकसान है, आप ब्रेक इवन पे हैं तो डेफिनेटली आप इसको कंज्यूम करेंगे। बट यहाँ पे ठीक है, अगर ये फ्री में भी है, योर सेटिस्फैक्शन इज नेगेटिव, आपकी तबीयत खराब हो गई, डॉक्टर की दवाई के लिए पैसे लेने पड़ेंगे ना आपको, तो सिलेबस के हिसाब से इट इज सिक्स यूनिट जहाँ पे इक्विलिब्रियम आया। बट अगर आप रियल वर्ल्ड एनालिसिस की बात करेंगे तो जिस चीज से लेने से कोई फायदा ही नहीं है, हम क्यों उसको लेंगे, क्योंकि रियल वर्ल्ड में पैसे लगते हैं, बट क्लास के अंदर ये पैसे बर्गर पे नहीं लग रहे हैं। तो अगर आपका दोस्त आपको बर्गर खिला रहा है तो आप कहेंगे कोई बात नहीं, मैं छठा बर्गर भी खाऊँगा। बट अगर पैसे आपको देने पड़ रहे हैं तो आप कहाँ पे रुक जाएँगे बच्चों? फिफ्थ बर्गर पे। समझे इस बात को? डन ऑल? सबने लिख लिया? छोटा क्लियर द स्क्रीन? चलो तो बच्चों आपको ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया। जैसे जैसे आप ज्यादा कंज्यूम करेंगे, every next unit of a commodity will have lesser and lesser satisfaction. Graph आपको नजर आ रहा होगा बच्चों? Is the graph visible well to everybody?
Yes.
एक झटपट बच्चों ग्राफ बनाएँगे आप, और ये जो ग्राफ है this will be drawn as a part of your homework. बन जाएगा? सब बना लेंगे? चलिए वाई और वाई डैश बनाइएगा। यहाँ पे तीन रिलेशनशिप्स आपको नजर आएँगे। यहाँ पे आपका टीयू बढ़ रहा था बच्चों, I repeat, your total utility was increasing, तो आपके मार्जिनल यूटिलिटी पे क्या असर आया? डिक्रीजिंग। यहाँ पे आपकी टोटल यूटिलिटी मैक्सिमम हो गई, तो मार्जिनल यूटिलिटी क्या हो गई चिल्ड्रन? जीरो। और यहाँ टोटल यूटिलिटी कम हो गई है, तो आपका M U turns to be what? Negative. ये काम कर लेंगे होमवर्क में। मैं इसलिए होमवर्क दे रहा हूँ बिकॉज ये इलेवन में आपको एक बार पढ़ा चुका हूँ, और अभी जब हमने लॉ ऑफ डिमांड पढ़ा था वहाँ पे भी हमने फैक्टर्स में इसको पढ़ा था। तो ये आप तीसरी बार पढ़ रहे हैं, अभी दो बार और पढ़ना है इसको। चला जाए आगे। चलिए, तो ये आपका होमवर्क है। Okay, let's move further children. Price को भी ले लेते हैं। दूसरी अप्रोच आपकी चिल्ड्रन, प्राइस कैसे काम करेगी सर? मैंने आपको बताया था एग्जाम्पल में जब डिमांड चैप्टर पढ़ा रहे थे, फिर से उसी एग्जाम्पल को रिपीट कर रहा हूँ children. Petrol is available for hundred rupees per litre. कितना? Hundred. Mister A, <clears throat> mister B, mister C and mister B are four people who own a vehicle, और जो एक लीटर पेट्रोल में व्हीकल ड्राइव करते हैं। ए कह रहा है अगर मेरी व्हीकल 50 किलोमीटर्स पर लीटर का माइलेज देगी तब तो मैं इसको चलाऊँगा, अगर उससे कम माइलेज मिल रहा है तो मैं नहीं चलाऊँगा। बी कह रहा है अगर मेरे को 40 किलोमीटर्स पर लीटर का माइलेज मिलेगा तो मैं गाड़ी चलाऊँगा, उससे कम अगर माइलेज होता है तो मैं गाड़ी नहीं चलाऊँगा। सी कह रहा है कि मैं अगर 25 किलोमीटर्स का भी माइलेज मिलता है तो मैं गाड़ी चलाऊँगा, इससे कम होगा तो मैं नहीं चलाऊँगा।
डी कह रहा है मेरी गाड़ी अगर एक लीटर में दस किलोमीटर भी चल जाती है तो भी मैं गाड़ी चलाऊँगा। Is that clear? तो सौ रुपए का पेट्रोल है बच्चों, और मिस्टर ए का सेटिस्फैक्शन लेवल है रुपी टू पर किलोमीटर। मेरी बात सुनाई पड़ी? सौ रुपए के पेट्रोल में गाड़ी पचास किलोमीटर चले तो सौ रुपए में अगर पचास किलोमीटर चल रही है तो एक किलोमीटर चलने में कितने पैसे लग रहे हैं? दो रुपए। ए अफोर्ड कर सकता है दो रुपए तक पर किलोमीटर पे खर्च करना। बी अफोर्ड कर सकता है चिल्ड्रन ढाई रुपए पर किलोमीटर। सी अफोर्ड कर सकता है फोर रुपी पर किलोमीटर, और डी अफोर्ड कर सकता है टेन रुपी पर किलोमीटर। समझ में आ गया? सब लोगों ने गाड़ी चलानी स्टार्ट की। इंस्टेंस वन, गाड़ी का माइलेज एक लीटर में 75 किलोमीटर पर लीटर था children. A B C D all will drive और some will ignore? All will drive. Instance number two, गाड़ी का mileage so called 50 kilometres per litre हो चुका है इस समय। All will still drive. Instance three, गाड़ी का जो माइलेज है that has turn down to 40 kilometres per litre.
बीस
B चलाएगा गाड़ी को, सी चलाएगा, डी चलाएगा, ए क्यों नहीं चलाएगा?
क्योंकि अब उसको सेटिस्फैक्शन
उसका सेटिस्फैक्शन क्या था कि भाई एक किलोमीटर के लिए मैं खर्च करूँगा सिर्फ और सिर्फ दो रुपए। बट अब एक किलोमीटर गाड़ी कितने में चल रही है बच्चों? ढाई रुपए में। तो कौन मार्केट से एग्जिट कर जाएगा? ए। यहाँ तक किसी को भी कुछ समझने में कोई प्रॉब्लम चल रहा? पक्का? गीतिका जी समझ गए? उज्जवल पापकी, Twisha understood?
Yes. Yes.
Instance number four, अब गाड़ी का माइलेज हो गया children so called twenty kilometres per litre. गाड़ी 20 किलोमीटर चल रही है एक लीटर फ्यूल में। बी कह रहा था 40 किलोमीटर का माइलेज देगी तो मैं गाड़ी चलाऊँगा, सी कह रहा है 25 का माइलेज देगी तो मैं चलाऊँगा, बट दोनों के एक्सपेक्टेशन के हिसाब से माइलेज कम हो गया। सौ रुपए के पेट्रोल में 20 किलोमीटर गाड़ी चल रही है बच्चों, तो एक किलोमीटर गाड़ी चलाने में कितने रुपए लग रहे हैं?
पाँच।
पांच रुपए। वेयर एज बी की अफोर्डेबिलिटी और सो कॉल्ड सी की अफोर्डेबिलिटी क्या पांच रुपए की है? नो। ये कह रहे हैं हमारी भी हैसियत की बात की बाहर है, मतलब बाहर की बात है, तो हम भी ये गाड़ी नहीं चलाएँगे, but still who will continue to drive?
डी। राजा धीराज का बेटा था ना, इसलिए ड्राइव कर रहा है। The last and the fifth example, अब गाड़ी सिर्फ और सिर्फ एक लीटर पेट्रोल में पाँच किलोमीटर चल रही है। इतना कम क्यों सर? बहुत ज्यादा जाम लगा हुआ है, तीन तीन चार चार दिन का जाम लगा है, गाड़ी स्टार्ट ही खड़ी हुई है। Is that clear? अब पाँच किलोमीटर गाड़ी चल रही है सौ रुपए के पेट्रोल में, एक किलोमीटर चलाने में कितने पैसे लग गए? बीस रुपए। बेचारा डी अफोर्ड कर सकता था सिर्फ और सिर्फ दस रुपए तक, ये भी मार्केट से क्विट कर जाएगा। तो कहने का मतलब हर पर्सन अपने लिए एक पर्टिकुलर पैरामीटर डिसाइड कर लेता है। इनके लिए एक किलोमीटर का सेटिस्फैक्शन कितने रुपए में होगा तो ये लेंगे वरना नहीं लेंगे, दो रुपए में। इनके लिए एक किलोमीटर का सेटिस्फैक्शन कितने रुपए में होगा तो ये उसे लेंगे वरना नहीं लेंगे।
Two point five
Two point five.
For him a kilometre vehicle if running in the price of rupee four he will drive the vehicle else not. ये एक किलोमीटर गाड़ी कितने रुपए में अफोर्ड कर सकता है?
ten
तो बच्चों सबका अलग अलग था कि सेम था?
अलग अलग।
कितने लोगों के नाम मैंने यहाँ पे लिए?
four
चार।
फोर।
एग्जाम्पल्स बने चार। देश में 141 करोड़ की आबादी है, कितने एग्जाम्पल बनेंगे? कम से कम
साठ सत्तर करो
141 करोड़ से कम तो बनेंगे नहीं। हर इंसान का अपना अपना व्यू है भाई, हर इंसान का अपना अपना व्यू है।
क्या सत्तर
सबके पास कार नहीं है तो सबके पास साइकिल है, वो हवा भरवाने की कॉस्ट जोड़ेगा कि दो रुपए की भी हवा भरेगी तो मैं गाड़ी चलाऊँगा वरना नहीं चलाऊँगा।
सर बाइक में तो लग।
तो इकोनॉमिस्ट ने बच्चों इस मॉडल को आसान करने के लिए एक स्टैंडर्ड इंडस्ट्री में दे दिया। And what is the standard? The standard is एक यूटिल का बेनिफिट एक रुपया। कितना बच्चों? एक यूटिल का बेनिफिट एक रुपए। यूटिल क्या है सर? जैसे यहाँ किलोमीटर था वैसे ही सो कॉल्ड यहाँ पे यूटिल है। तो स्टैंडर्ड अजम्पशन पूरी दुनिया में चलता है कि एक यूटिल का एनालिसिस करने के लिए, एक यूटिल का सेटिस्फैक्शन लेने के लिए अगर एक रुपए खर्च हो रहा है तो, तो मैं इस काम को करूँगा। अगर इससे ज्यादा खर्चा हो रहा है या खर्चा एक रुपए हो रहा है बट सेटिस्फैक्शन कम मिल रहा है, सॉरी हम स्विच ओवर कर जाएँगे, कुछ और खरीद लेंगे। तो मैकडोनल्ड का बर्गर 45, बाकी सब इससे सो कॉल्ड अलग थे। आप सिर्फ तभी तक मैकडोनल्ड्स का बर्गर लेंगे जब तक उतना पोर्शन ऑफ बर्गर कोई दूसरा इससे सस्ते में आपको ना दे दे। समझ गए बात को? चलिए, तो हमने यहाँ पे शर्ट्स का एग्जाम्पल लिया चिल्ड्रन, और हमारी शर्ट कितने की है? 600। सर कौन सी है? पीटर इंग्लैंड है क्या? नहीं नहीं नहीं, पीटर तमिलनाडु है। ये 600 रुपए की शर्ट है। पहली शर्ट आपने खरीदी 600 की, साढ़े सात सौ, सॉरी सॉरी सॉरी, सात सौ दिन तक आपने उसको पहना, आपको सेटिस्फैक्शन कितने का मिला चिल्ड्रन? 700 डेज का, जिसको हम यहाँ यूटिल बोल रहे हैं। पैसे खर्च हुए सेवन, सिक्स हंड्रेड और शर्ट यूज की 700। तो अगर यूनिटरी मेथड अप्लाई करें चिल्ड्रन, 600 रुपए खर्च करने पे 700 यूटिल्स का सेटिस्फैक्शन मिलता है तो एक रुपए खर्च करने पे सेटिस्फैक्शन कितना मिलेगा? Answer is 1.16. You are getting more satisfaction than what you thought children, और you are getting a lesser satisfaction.
More.
More. आपने कुछ दिन बाद एक और शर्ट खरीदी, दूसरी शर्ट सेम छह सौ रुपए की, सेम डिजाइन था, तो भाई पहनने में उतनी अच्छी तो नहीं लगेगी आपको, या वो फील नहीं आएगा। सेटिस्फैक्शन कम हो गया, कितना हो गया? 650। इसको हमने वहीं से डिराइव किया है। अब आपने खर्च किए छह सौ रुपए, बट सेटिस्फैक्शन कितना है चिल्ड्रन? साढ़े छह सौ। तो छह सौ खर्च किया, साढ़े छह सौ का सेटिस्फैक्शन, एक रुपए खर्च करने पे सेटिस्फैक्शन कितना है चिल्ड्रन? 1.08। Your satisfaction is still more than a rupee children, और लेस देन अ रुपी और equal to rupee.
More than a rupee.
Is that clear? Is that clear? तो पहली शर्ट भी खरीदेंगे, दूसरी भी खरीदेंगे। कुछ दिन बाद आपने एक और शर्ट ले ली बच्चों, कितने की थी ये शर्ट भी बच्चों? 600 की। सेटिस्फैक्शन भी कितना मिला? 600। अब आपका सेटिस्फैक्शन जितना अज्यूम्ड था उससे कम है चिल्ड्रन, उससे ज्यादा है या उसके बराबर है? उसके बराबर है। एक रुपए खर्च कर रहे हैं, एक सेटिस्फैक्शन मिल रहा है, तो still you are in your domain. खरीदेंगे इस शर्ट को या नहीं खरीदेंगे?
खरीदेंगे।
एक और शर्ट ली, स्टिल 600 की है, सेटिस्फैक्शन कितना है? 500। तो 600 रुपए का सेटिस्फैक्शन अगर 500, तो एक रुपए का सेटिस्फैक्शन कितना है?
0.8.
3। क्या बच्चों सेटिस्फैक्शन रुपी स्पेंट के बराबर है?
नो सर.
तो इन दैट केस कंज्यूमर कह रहा था ये होगा तो I go for it, else I won't go. तो आप इन शर्ट्स को बच्चों लेंगे या बिल्कुल भी नहीं लेंगे?
नहीं लेंगे।
बिल्कुल भी नहीं लेंगे, क्योंकि इन शर्ट्स पे मिलने वाला सेटिस्फैक्शन प्राइस पेड से थोड़ा कम है। खोपड़े में बात गई, खोपड़े में बात गई, समझ में आ गया?
यस सर.
चलिए, तो इनको कुछ बोलना पड़ेगा उनको। इन दोनों सिचुएशंस पे भी शॉपिंग होगी, एज वेल एज चिल्ड्रन इस सिचुएशन पे भी शॉपिंग होगी। तो जो पहले की दो सिचुएशंस हैं चिल्ड्रन, इन्हें इकोनॉमिक्स की भाषा में क्या बोला जाएगा और इस सिचुएशन को इकोनॉमिक्स की भाषा में क्या बोला जाएगा? The first situation will be called as satisfaction derived is more than price paid, और इसको बोला जाएगा satisfaction derived is equal to price paid. सब्जी मंडी मम्मी के साथ गए, आलू था डेढ़ सौ रुपए किलो, आपने कहा mummy M U X is less than P X. Mummy ये क्या बकवास कर रहे हो? Satisfaction derived is less, but price paid is more. तो क्या आप वो पोटैटो परचेज करेंगे चिल्ड्रन? आप उस पोटैटो को बिल्कुल भी परचेज नहीं करेंगे। So a consumer will be willing to buy only those set of commodities or goods where his satisfaction is more, at least equal, but never he'll be doing this nuisance. तो 200 रुपए किलो का एप्पल कैसा लग रहा है बाजार में? सेटिस्फैक्शन कम देगा बट प्राइस ज्यादा है। 80 रुपए वाला कैसा लग रहा है? सेटिस्फैक्शन ज्यादा देगा बट प्राइस कम है या एटलीस्ट इक्वल है। तो हर वो चीज हम जो बाजार से खरीदते हैं वो तभी खरीदते हैं जब ये होता है चिल्ड्रन, और जब वो नहीं खरीदते तब क्या होता है? ये होता है। तो आर्टिकल 370 ए मूवी लगी, पहले दिन मैंने टिकट देखा 390 रुपए का था, मेरे दिमाग में ये चला आया, will I go and watch the movie? एक महीने बाद 112 का टिकट हो गया, जरूर जाएँगे। Is that understood और नॉट? पक्का? तो जब भी मार्केट जाएँ शॉपिंग करने, मम्मी के साथ कोड वर्ड में बात करनी है, खरीदना है, मम्मी बोलेंगे yes, M U X is more than और इक्वल टू पी एक्स, सब्जी वाला समझ ही नहीं पाएगा। मम्मी को कहना है आपको नहीं खरीदना है, तो आप क्या बोलेंगे कोड वर्ड में? M U X is less than P X. समझ में आ गया? मान लीजिए वासु भाई के लिए रिश्ता आया, नमन भाई नाराज हो गए हैं क्योंकि इनसे कुछ पूछा नहीं गया। वासु की मम्मी ने नमन से पूछा रिश्ता फाइनल कर दे, नहीं aunty, M U X less than P X है, ये लोग दहेज कम दे रहे हैं और इनकी लड़की है बहुत तेज टाइप की। सो, और जहाँ पे रिश्ता हो गया, बात बन गई, वहाँ क्या है? इक्वल टू और मोर देन। समझ में आया? तो आप हर उस दिन स्कूल जाते हैं जिस दिन आपको लगता है M U X is more than और इक्वल टू पी एक्स। अब अगर आप दोस्त से फोन पे बात करें, एक कल स्कूल जाओगे? नहीं, नहीं जाएँगे। उसकी मम्मी भी दो झापड़ मारी, आपके पापा भी दो झापड़ मार दिए। कोड वर्ड में बात करना है, चलो कल स्कूल चलते हैं, M U X more than और इक्वल टू।
सर।
कल school M U X less than P X रहेगा, अब आगे बताओ। ओके, समझ में आ गया, कोड वर्ड में बात हो गई पूरी। हाँ उज्जवल जी बोलिए, आप कुछ बोल रहे थे।
सर अगर कंज्यूमर को पहले ही यूनिट शर्ट पे सबसे ज्यादा मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन मिल जा रहा है तो वो और क्यों खरीदेगा फिर?
हाँ वेरी गुड, मैं इस बात पे आने वाला था। मैक्सिमम शब्द का मतलब बच्चों 1.16 नहीं होता है, मैक्सिमम का मतलब होता है 1.16 प्लस 1.08 प्लस 1। समझ में आया? जहाँ तक आपका M U X equal to P X नहीं हो जाता वहाँ तक आप वीर तुम बड़े चलो आगे पहाड़ो सौरभ सर की दहाड़ हो, चाहे धोबी पछाड़ हो। ठीक, तो मैक्सिमम को गणित के शब्दों में नहीं लेना है, मैक्सिमम को वहाँ तक लेना है जहाँ तक आपका M U X equals to P X हो गया। समझ में आया कि नहीं आया?
सर पैसा।
हाँ, पैसा वसूल। तो एक बार एक अंकल आंटी जा रहे थे खाना खाने, उनकी वाइफ ने अपने हस्बैंड से बोला बड़े दिन से तुमने मेरे को ताज में खाना नहीं खिलाया। अब अंकल सोच रहे हैं पैसा ज्यादा खर्च हो जाएगा, दो ढाई हजार कम से कम दो लोग के खाने में। तो रास्ते में गाड़ी में लोग बातें कर रहे थे, अंकल कह रहे थे जानते हो मैं जब स्टूडेंट था तो मैं एक एक बार में सौ सौ डेढ़ डेढ़ सौ गोलगप्पे खा जाता था। अब आंटी को सनक चढ़ गई, कह रही मैं भी कुछ कम नहीं, चलो मैं भी खा के दिखाती हूँ। अंकल ने डेढ़ सौ गोलगप्पे उनको खिला दिए डेढ़ सौ रुपए में।
बोले आओ चलो अब चलते हैं ताज खाना खाने। अब क्या चले, पेट भर गया, घर वापस चलो। तो अंकल का ताज में क्या था? M U X less than P X. अकल लगाई कैसे M U X more than और इक्वल टू करेंगे? पानी पूरी खिला के। समझे कि नहीं समझे? एक बार मैं शादी में गया था, वेटर बार बार पानी लाया जा रहा है, पानी लाया जा रहा है, पानी लाया जा रहा है। मैं उसको बुलाया, मैंने कहा इधर आओ, रसगुल्ला है? कह रहा हाँ सर क्या हुआ? मैंने गले में पानी फंस गया, जल्दी लेके आओ रसगुल्ला, थोड़ा नीचे जाएगा। समझ में आया कि नहीं आया? क्लियरली अंडरस्टूड? पक्का कंफर्म? चलिए लिख लीजिए फास्ट चिल्ड्रन, कोई क्वेरी है तो आ। चलिए पूरा एग्जाम्पल आपने लिख लिया होगा शायद, पूरा एग्जाम्पल लिख लिया है। चलिए तो नेक्स्ट लेक्चर में हम इसके कुछ अजम्पशंस पढ़ेंगे, इसका ग्राफ पढ़ेंगे और अगली थ्योरी आपको पढ़ेंगे children. Okay, that's all for.